नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजिलिया पेस्ट और आपके साथ मैं सीवानी शुरूबात करते हैं आज की बड़ी ख़बरों के साथ थाना बहादुगर शेत्र के गाउं शेरपूर में रहने वाले बुजर्ग का लहुलाहा नवस्था में शब पड़ा मिलने से हरकम मच गया आपको बता दे कि शनिवार की सुभा साथ का चार पाई पर खुन में लटपत पड़ा था शब और इसको देख गाउं में संसनी फैल सोचना मिलने पर पहुंची पोलिस ने शब को कबजे मिले कर पोश्ट मौटम के लिए भेज दिया और मामले की जांश शूरू कर दी पोलिस से मिले जानकारी के नुसार मृतक का परिवार दिल्ली में रहता है मृतक 63 वर्षिय साइद गाउं में ही मजदूरी करता था घटना की जांकारी मिलने के बाद लोगों की भेड़ मौकी पर एकत्रित हो गई मामले की जांकारी मिलते ही पोलिस और पारेसिक्टी मौके पर पहुंची और शब को कबजे मिले कर पोश्ट मौटम के लिए भेज दिया वई हत्या की सूचना की बाद पर पर रिजन भी मौ हापोर से गुलजार अले की रिपोर्ट दर्स्ताक्षिक्रम में आजिकारवाई की बाहदुर गड़ ठानश्वेत्र में सेरपूर गाउं में बीती रात एक व्यक्ती साहिद सानाफ अजीच जो पिसान बासट वसके थे उनके गले पर धर्दार हथियार से वार करके उनके हत्या कर दी गई इस गटना की सूचना प पर सरीप सानाफ अजीच की गिरफ्तारी की गई है और उसे पूस्त आज में अपना जुरूम कबूल किया है साथी साथ अभीव की निसा दही प्याला कत्व की प्रामदगी की कारवई चल नहीं है